क्या आपको अभी हाथों हाथ पुराने नोट और सिक्के बेचने हैं? क्या आप भी बिना रजिस्ट्रेशन फीस लिए नोट और सिक्के खरीदने वाले बायर को ढूंढ रहे हैं? क्या आपके पास भी सचमुच रेयर नोट और सिक्के है? क्या आपको भी अभी तक किसी भी असली बायर के फोन नंबर नहीं मिले हैं? क्या आपने अभी तक पुराने नोट और सिक्कों की किसी दुकान को विजिट नहीं किया है? क्या आप आज तक किसी करेंसी exhibition में भी नहीं गए हैं? दोस्तों, अधिकतर लोगों का जवाब नहीं होगा, लेकिन आज इन सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलने वाले हैं। इसलिए इस वीडियो पूरा अंत तक जरूर देखना और एक सेकंड का भी वीडियो स्किप मत करना, वरना आप फिर से अपने पुराने नोट और सिक्के बेचने से वंचित रह सकते हैं। दोस्तों, ये बात तो अब जग जाहिर है कि पुराने नोट और सिक्के बेचने के लिए कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं होता है और कोई भी असली बायर किसी से एक रुपया भी रजिस्ट्रेशन फीस नहीं लेते हैं। इसलिए आप फीस लेने वाले फर्जी और फ्रॉड लोगों से बचकर रहें। बाकी असली बायर से आपका संपर्क करवाने की गारंटी हम आपको देते हैं। बस आपको वीडियो में बताई गई आसान सी प्रक्रिया को फॉलो करना होगा। कोई भी असली बायर अपने फोन नंबर कभी भी किसी वीडियो में नहीं देते हैं, लेकिन फिर भी हम आपको हमारे खुद के व्हाट्सएप नंबर इस वीडियो में जरूर देंगे, जिस पर आप अपने नोट और सिक्कों की फोटो भेज सकते हैं। असली बायर से सीधी बातचीत करके नोट और सिक्कों की सही कीमत जान सकते हैं या फिर पुराने नोट और सिक्कों से जुड़ी कोई भी जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों, ये बात आपको मालूम होनी चाहिए कि YouTube और Facebook पर दिखाए जाने वाले पुराने नोट और सिक्कों के सभी वीडियो सही नहीं होते हैं, इसलिए आप पुराने नोट और सिक्कों की कम से कम वीडियो देखिए और सिर्फ असली बायर के YouTube चैनल पर जाकर ही वीडियो देखें। पर दोस्तों, एक बार आप नोट और सिक्कों की जो भी वीडियो देखना शुरू करते हैं उसको पूरा जरूर देखना चाहिए, तभी आपको पूरी जानकारी प्राप्त होगी और किसी भी वीडियो के नीचे कमेंट करने का भी फायदा होगा। हम ऐसा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जब आप वीडियो को पूरा देखकर कमेंट करते हैं तो आपका कमेंट वीडियो के नीचे जितने भी लोग कमेंट करते हैं उनमें सबसे ऊपर हाईलाइट में दिखाई देगा। और ये तो आप भी जानते हैं कि किसी भी असली बायर के पास इतना समय नहीं होता कि वो सभी कमेंट्स का जवाब दे, इसलिए सिर्फ ऊपर ऊपर के सही से लिखे हुए कमेंट का, का ही जवाब देते हैं। एक असली बायर का काम सिर्फ वीडियो बनाना नहीं होता है, बल्कि हर हफ्ते के आखिरी दिनों में किसी ना किसी मुद्रा प्रदर्शनी में शामिल होना पड़ता है। उसके अलावा अपनी खुद की numismatic shop पर भी समय देना पड़ता है, क्योंकि रोजाना सैकड़ों लोग अपने पुराने नोट और सिक्के बेचने के लिए हमारी नोट और सिक्कों की दुकानों पर भी आते हैं। उनकी करेंसी को देखकर वैल्यूएशन करना, नोट और सिक्कों की डील करना और इसके अलावा भी कई काम होते हैं। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखकर अपने नोट और सिक्कों की सही से डिटेल लिखकर आप कमेंट करेंगे तो हम पहली ही बार में आपसे संपर्क कर लेंगे। लेकिन अगर आप किसी शॉर्टकट के चक्कर में जल्दबाजी करेंगे और वीडियो भी पूरा नहीं देखेंगे, नोट और सिक्कों की जानकारी भी पूरी नहीं लिखेंगे, तो हम आपकी कोई मदद नहीं कर पाएंगे। तो अब देखिए आगे वीडियो को। पुराने नोट और सिक्के बेचने के लिए पहले आपको पुराने नोट और सिक्कों के बारे पूरी जानकारी जरूर जान लेनी चाहिए, जिससे आपके नोट और सिक्के भी आप सही कीमत पर बेच सको और आपके साथ कोई फ्रॉड भी ना हो।
जितने असली बायर नहीं है, उससे कई गुना ज्यादा फर्जी और फ्रॉड बायर यूट्यूब और फेसबुक पर भरे पड़े हैं, इसीलिए आपको हर कदम पर सावधान और सतर्क रहना होगा। वैसे अगर आप हमारी किसी भी एक वीडियो को पूरा देखकर उसके नीचे अपने सभी नोट और सिक्कों की पूरी जानकारी लिखकर कमेंट करते हैं तो आपके नोट और सिक्के बिना रजिस्ट्रेशन फीस जल्दी ही बिक जाएंगे। पर आप लोग वीडियो देखने में भी आलस करते हैं और उसके अलावा भी छोटी छोटी बहुत सारी गलतियां करते हैं, जिस वजह से आपके नोट और सिक्के नहीं बिकते हैं और फिर आप कमेंट करके शिकायत करते रहते हैं। लेकिन दोस्तों, जब तक आप वीडियो में बताई गई बातों को ध्यान से सुनकर फॉलो नहीं करेंगे, तब तक हम भी आपकी कोई मदद नहीं कर सकते। इसीलिए आप अपनी तरफ से कोई भी कसर बाकी मत छोड़िए। उसके बाद हम आपको गारंटी देते हैं कि आपके रेयर नोट और सिक्के हम खरीदेंगे। और जिन लोगों के पास ज्यादा मात्रा में पुराने नोट और सिक्के हैं, असली बायर उनके घर पर जाकर भी नोट और सिक्के खरीदेंगे। लेकिन अगर आपके पास थोड़े से नोट और सिक्के हैं तो कोई भी असली बायर आपके घर पर नहीं आएगा। इसलिए आप अपने नजदीक लगने वाली किसी मुद्रा प्रदर्शनी में जाइए या हमारे वीडियो में और भी बहुत सारे तरीके बताए जाते हैं, उनमें से किसी भी तरीके से बेचने की कोशिश कीजिए। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि हमने अपने वीडियो में कोई भी जानकारी सही से नहीं दी है तो आप कमेंट करके कभी भी कोई भी जानकारी ले सकते हैं। हमारे फेसबुक पेज पर मैसेज करके असली बायर से सीधी बातचीत कर सकते हैं। और अब तो हम अपने व्हाट्सएप नंबर भी देने लगे हैं, तो आप हमारे व्हाट्सएप पर मैसेज करके भी जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों, जहां तक हमारी पुराने नोट और सिक्कों की दुकानों के एड्रेस का सवाल है, तो आज हम आपको हमारी छह numismatic shop का एड्रेस इस वीडियो में देने वाले हैं। लेकिन आपको यह देखना है कि हमारी कौन सी दुकान पर कौन से नोट और सिक्कों की आवश्यकता है। उसके बाद अगर आपके पास उनमें से कोई भी नोट या सिक्का मिल जाता है तो फिर आप हमारी उस दुकान पर काम करने वाले बायर से बात करके उसकी पूरी जानकारी लेकर और अपने नोट और सिक्कों की सही कीमत जानने के बाद कभी भी दुकान पर आकर असली बायर से आमने सामने मिलकर अपने पुराने नोट और सिक्के बिना रजिस्ट्रेशन फीस बेच सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं अविनाश यादव पुराने नोट और सिक्कों का असली बायर स्वागत करता हूं आपका हमारे इस पुराने नोट और सिक्कों के सबसे बड़े असली यूट्यूब चैनल करेंसी वाला पर। दोस्तों, अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आज पहली बार आए हैं या अभी तक चैनल करेंसी वाला को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिया बेल आइकन प्रेस करके सभी नोटिफिकेशन भी ऑन जरूर कर लीजिए, जिससे हमारी आने वाली तमाम वीडियो भी आपको सबसे पहले मिलती रहेगी। और अपने पुराने नोट और सिक्के बेचने के लिए आप हमारे किसी भी वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे और उस कमेंट का कोई भी असली बायर रिप्लाई देगा तो उसका भी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। अगर आप हमारी ये वीडियो हमारे Facebook page real coin company पर देख रहे हैं तो आप इस पेज को फॉलो जरूर कर लीजिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी जरूर कर लीजिए। दोस्तों, पुराने नोट और सिक्के बेचने के लिए कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं होता है और एक रुपया भी रजिस्ट्रेशन फीस या निजी दस्तावेजों की आवश्यकता नहीं होती है। इसलिए आप ऐसे किसी भी फ्रॉड व्यक्ति को अपने नोट और सिक्के बेचने के लिए कोई रजिस्ट्रेशन फीस ना दें। अगर आप असली बायर की वीडियो पर भरोसा करके उसमें बताई गई सभी प्रक्रिया को पूर्ण करेंगे, तभी असली बायर भी आपकी मदद कर पाएंगे।
और अगर आप असली बायर की कोई भी बात नहीं सुनेंगे और उनके बताए अनुसार प्रोसेस को फॉलो नहीं करेंगे तो फिर आप सालों साल तक नोट और सिक्कों की वीडियो देखते रहेंगे, फिर भी कोई फायदा नहीं होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, आपका ज्यादा समय ना लेते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं पुराने नोट और सिक्के बेचने का सबसे लेटेस्ट और सरल तरीका, जो आज तक आपको किसी भी असली बायर ने भी अपने वीडियो में नहीं बताया होगा। और साथ ही हम आपको बताएंगे भारत के सबसे बड़े कुछ असली बायर की दुकानों का एड्रेस और फोन नंबर। दोस्तों, पहले इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। उसके बाद अगर आप हमारी वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे तो आपका वो कमेंट सबसे ऊपर हाईलाइट में दिखाई देगा और असली बायर सबसे पहले आपसे संपर्क करेंगे। दोस्तों, चार बैंक नोट और पांच सिक्कों की कीमत आपको 40 लाख रुपए से भी अधिक मिल सकती है। कौन से नोट और सिक्कों की डिमांड अभी चल रही है और इंडियन करेंसी के कौन से ऐसे नोट और सिक्के हैं जिन्हें बेचकर आप सबसे ज्यादा कीमत प्राप्त कर सकते हैं, यही हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। दोस्तों, पुराने नोट और सिक्कों को खरीदने के नाम पर झूठ फैलाने वाले वीडियो तो आपको बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे, लेकिन सचमुच रेयर नोट और सिक्के खरीदने वाले और पुरानी दुर्लभ मुद्रा की सही जानकारी देने वाले बहुत कम वीडियो आपको यूट्यूब और फेसबुक पर देखने को मिलेंगे। इसलिए दोस्तों, पुराने नोट और सिक्कों की ज्यादा वीडियो नहीं देखनी चाहिए, वरना आप अपने पुराने नोट और सिक्के बेचने की बजाय और अधिक भ्रमित होंगे। और कई बार तो इन फर्जी और फ्रॉड वीडियो के चक्कर में आप अपना नुकसान भी करा बैठते हैं। जैसे कि पुराने नोट और सिक्के बेचने के लिए किसी भी तरह का कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं होता है और एक रुपया भी रजिस्ट्रेशन फीस, फाइल चार्ज या कोई और शुल्क या पर्सनल डॉक्यूमेंट की आवश्यकता भी नहीं होती है। लेकिन आप लोग जल्दी अपने पुराने नोट और सिक्के बेचने के चक्कर में उन्हें रजिस्ट्रेशन फीस दे देते हैं। दोस्तों, भारत में साढ़े छह सौ के लगभग ही आधिकारिक तौर पर असली बायर है और उनमें से भी आधे बायर ही ऐसे हैं जिनके खुद का यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज है। लेकिन यूट्यूब और पर आपको हजारों की संख्या में पुराने नोट और सिक्कों के वीडियो बनाने वाले चैनल देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों, इनमें से बहुत से लोग तो ऐसे हैं जिनको पुराने नोट और सिक्कों के बारे में कोई भी नॉलेज नहीं होती है और वो अपने वीडियो में कोई भी साधारण नोट या सिक्का दिखाकर उसकी लाखों रुपए कीमत बता देते हैं। अगर आप किसी मुद्रा प्रदर्शनी में जाते हैं तो वहां पर आपको सभी असली बायर एक साथ मिल जाएंगे। आप वहां पर अपने नोट और सिक्कों का वैल्यूएशन करवा सकते हैं। कौन से नोट और सिक्कों की कीमत आने वाले दिनों में बढ़ने वाली है और नोट और सिक्कों का कलेक्शन करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, नोट और सिक्के कब, कहां और कैसे बेचने चाहिए, पुराने नोट और सिक्कों की दुकानें कहां कहां पर और कितनी है पूरे भारत में, इन सभी सवालों के जवाब आप असली बायर से मिलकर जान सकते हैं। दोस्तों, एक असली बायर हर समय हर संभव मदद करने को तैयार रहता है। हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुत ही बड़ी मुद्रा प्रदर्शनी की जानकारी, जो कि आज से ही शुरू होने जा रही है। और दोस्तों, आपके पास जितने भी पुराने दुर्लभ नोट और सिक्के हैं वो सभी एक ही जगह पर बिकने वाले हैं।
जी हाँ दोस्तों, अब तक आपने इस आस में कई सारे वीडियो देखे होंगे कि कभी ना कभी किसी ना किसी वीडियो में तो असली बायर के फोन नंबर मिलेंगे या फिर घर बैठे पुराने नोट और सिक्के बेचने का कोई आसान तरीका मिलेगा, लेकिन अब तक ऐसा नहीं हुआ। हाँ, कुछ लोगों के पुराने नोट और सिक्के जरूर बिके हैं जिनको पुराने नोट और सिक्कों के बारे में बहुत अधिक जानकारी होती है, या जो लोग पहले भी कई बार अपना कलेक्शन बेच चुके हैं, या फिर जिनको किसी मुद्रा प्रदर्शनी के शुरू होने से पहले ही जानकारी मिल गई हो। लेकिन दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हैं कोई इनसे भी सरल और सटीक तरीका तो इस वीडियो में लगातार अंत तक बने रहिए। दोस्तों, एक बात मैं वीडियो शुरू होने से पहले ही क्लियर कर देता हूं कि पुराने नोट और सिक्के बेचने के लिए कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, किसी भी तरह का कोई रजिस्ट्रेशन शुल्क नहीं लगता है और आपके किसी पर्सनल डॉक्यूमेंट की आवश्यकता भी नहीं होती है। हमने ना तो आज तक किसी से एक रुपया भी रजिस्ट्रेशन शुल्क लिया है और ना ही कोई फीस या डॉक्यूमेंट लेते हैं। इसलिए इस तरह के फर्जी और फ्रॉड लोगों से सावधान रहें और हमारे नाम पर किसी को भी एक रुपया फीस देने की जरूरत नहीं है। कोई भी फ्रॉड व्यक्ति लाख कोशिशों के बावजूद भी आपसे एक रुपया भी शुल्क नहीं ले सकता, लेकिन आप खुद ही गलती करते हैं, आप खुद ही उनको मौका देते हैं खुद को लूटने का, क्योंकि दोस्तों हम कई बार आपको बता चुके हैं कि कोई भी असली बायर खुद के फोन नंबर कभी किसी पुराने नोट और सिक्कों की वीडियो में नहीं देता है और जितने भी फोन नंबर आप नोट और सिक्कों की वीडियो में देखते हैं उनमें से कोई भी असली बायर नहीं होता है। उसके बावजूद भी आप लोग वीडियो में दिए गए फोन नंबर पर संपर्क करते हैं और उनकी बातों में आकर लुट जाते हैं। दोस्तों, कोई भी असली बायर अपने फोन नंबर किसी वीडियो में क्यों नहीं देते हैं, उसके पीछे का कारण भी हमने आपको कई बार बताया और यह भी बताया कि अगर आपको किसी असली बायर के फोन नंबर ही चाहिए तो वीडियो को पूरा देखिए। बाद में हम आपको असली बायर्स के फोन नंबर निकालने का आसान तरीका भी बताएंगे। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में भी हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप अपने फोन के द्वारा आसानी से किसी भी असली बायर के फोन नंबर पता कर सकते हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखना।